hello dosto, स्वागत है आपका इस चैनल पर। और आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूं Tawaran ke bare me, यानी कि acceleration ke bare me. तो Tawaran पर हम लोग जाएं उससे पहले एक छोटा सा यहाँ पर कंसेप्ट लिखा हुआ है, हम लोग इसको समझ लेते हैं क्योंकि ये कंसेप्ट इसमें यूज़ होने वाला है। तो देखिए, पाँच किलो आलू का मूल्य यदि दस रुपया है तो एक किलो आलू का मूल्य कितना होगा, दो रुपया। ये तो बड़ा सिंपल है और यही कंसेप्ट होने वाला है यूज़ किसमें, Tawaran के कंसेप्ट में। तो देखिए दोस्तों, इसकी जो डिफिनीशन है वो क्या है कि वेग में परिवर्तन की दर। अब वेग में परिवर्तन की दर कह लें या फिर एक सेकंड में जो वेग में परिवर्तन होता है वो कह लीजिए, बात एक ही है, दोनों का डिफिनीशन सेम ही है। ये कह दीजिए या फिर ये कह दीजिए, दोनों बात एक ही है। अब देखिए दोस्तों, ये वेग क्या है, वेग यानी कि वेलोसिटी। अब वेलोसिटी में परिवर्तन यानी कि चेंज इन वेलोसिटी, वेलोसिटी मतलब क्या होता है, वेग होता है। इसको डिनोट करते हैं वी से। लेकिन दोस्तों यहाँ पर बात हो रही है वेग में परिवर्तन, तो वेग में परिवर्तन कैसे होगा जी? तो देखिए, एक वेग होता है u और एक वेग होता है v। u को हम लोग कहते हैं प्रारंभिक वेग और v को कहते हैं अंतिम वेग। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, प्रारंभिक वेग मतलब इनिशियल वेलोसिटी और अंतिम वेग यानी कि फाइनल वेलोसिटी। दोस्तों आप लोग को दोनों चीज़ें मालूम होनी चाहिए कि प्रारंभिक वेग क्या होता है और अंतिम वेग क्या होता है। दोस्तों आप लोगों को ये चीज़ें मालूम हो गई होगी। अब देखिए, वेग में परिवर्तन, इसका मतलब क्या हुआ कि मतलब जो हमारा प्रारंभिक वेग था वो बन गया अंतिम वेग और जो हमारा अंतिम वेग था वो बन गया प्रारंभिक वेग। इसका मतलब वेग में परिवर्तन का मतलब क्या हुआ कि जो हमारा प्रारंभिक चीज़ रहेगी वो बन जाएगी अंतिम वेग और जो रहेगी अंतिम वेग वो बन जाएगी प्रारंभिक वेग। उल्टा दोस्तों, परिवर्तन का मतलब क्या, उल्टा, चेंज। अब देखिए दोस्तों, इसको लिखते हैं कैसे, तो v minus u, v minus u यानी कि अंतिम वेग माइनस प्रारंभिक वेग। ये क्या हो गया दोस्तों हम लोगों का वेग में परिवर्तन की दर। अब कितने सेकंड में जी, एक सेकंड में, अपॉन में क्या हो जाएगा टी, और टी कितने सेकंड में होना चाहिए, तो एक सेकंड में। अब आप लोगों से कोई कह रहा है कि मेरा वेग में परिवर्तन है तीस, वो भी कितने सेकंड में, तीन सेकंड में, तो मेरा acceleration कितना होगा। तो आप लोग जानते हैं कि भाई तीन सेकंड में वेग में परिवर्तन कितने का हुआ है जी, तीस का, तो एक सेकंड में वेग में परिवर्तन कितना होगा, तो आप लोग कहेंगे दस का। आप देखिए ये वाला कंसेप्ट यहाँ पर यूज, यूज हो रहा है कि यानी कि पाँच के जी आलू का मूल्य था दस रुपया, तो एक के जी आलू का मूल्य कितना होगा, दो रुपया। वही बात यहाँ पर कही जा रही है। तीन सेकेंड में कितना हम लोग वेग में परिवर्तन हुआ है हम लोग का, तो तीस का, तो एक सेकेंड में कितना होगा, तो आप लोग कह देंगे दस का। एक सेकेंड में कितना हो गया, तो दस का। यही हम लोग का दस क्या हो जाएगा, acceleration. और ये होता है दोस्तों acceleration का फॉर्मूला। acceleration आप लोगों को लिखनी इस फॉर्मूले से निकाल सकते हैं। अगर आप लोगों को कोई वेग में परिवर्तन नहीं बता रहा है, बता रहा है कि मेरी प्रारंभिक वेग है चालीस और अंतिम वेग है बीस, तो आप लोग इस फॉर्मूले का यूज़ करके आप लोग acceleration को आसानी से फाइंड आउट कर सकते हैं। बस ये वाला आप लोगों को फॉर्मूला याद होना चाहिए। एग्जाम्पल के लिए दोस्तों, मान लीजिए आप लोगों से किसी ने कहा कि मेरी प्रारंभिक जो स्पीड थी, यानी कि मेरा जो प्रारंभिक वेलोसिटी थी वो कितनी थी, चालीस, और जो मैंने आगे जाकर एक्सीलेटर अपना दबा दिया जिससे मेरी अंतिम वेलोसिटी हो गई अस्सी, मैंने अस्सी के स्पीड में गाड़ी चलाई, और वो भी कितने सेकंड तक, कितने सेकंड तक, तो मैं कह देता हूँ चार सेकंड तक। मेरा जो टाइम है वो कितना लगा है, चार सेकंड। तो मेरा acceleration बताइए। तो यहाँ से आप लोग acceleration वाला फॉर्मूला यहाँ पर लगा सकते हैं। अब देखिए इसमें क्या करेंगे, v कितना है अस्सी, माइ अस्सी माइनस ये हो गया अस्सी माइनस u कितना है चालीस, चालीस अपॉन में समय कितना लगा है चार का। तो इसको सोल्व करेंगे तो ये हो जाएगा दस, दस acceleration का मात्रक क्या होता है, मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर। तो दोस्तों आप लोग ये वाला फॉर्मूला याद रखें, या फिर आप लोगों से कोई सीधा कह दे कि मेरा वेग में परिवर्तन है बीस और समय लगा है मेरा दो सेकेंड, तो आप लोग उसको सीधा सा जवाब दीजिए कि तुम्हारा acceleration कुछ नहीं है बल्कि दस है। सीधा सा जवाब दीजिए दोस्तों। अगर वो आप लोगों को वेग में परिवर्तन बता रहा है कि मेरा वेग में परिवर्तन कितना है बीस और समय मैंने लिया है दो सेकेंड का, अगर ये वाली बात कह रहा है तब तो आप लोग ऐसे बता दीजिए आलू वाले तरीके से, या फिर ये वाला फॉर्मूला लगा दीजिए। अपनी प्रारंभिक स्पीड बता रहा है, अंतिम स्पीड बता रहा है और समय भी बता रहा है, तब आप लोग ये फॉर्मूला यूज़ करके acceleration आसानी से फाइंड आउट कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को acceleration का कंसेप्ट समझ में आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो इसको लाइक कीजिए।